इस समय भारतीय सिनेमा पर साउथ की फिल्मों का बोलबाला है। साउथ का दमदार एक्शन और फिल्मों की यूनिक स्टोरी दर्शकों को खूब पसंद आ रही है, जिसके चलते अब साउथ भारतीय स्टार्स को पूरे देश में खूब पहचाना जा रहा है। नमस्कार, मैं GURLEEN और आप देखना शुरू कर चुके हैं news28. अल्लू अर्जुन के पुष्पा के बाद अब दर्शकों को साउथ की कई action movies का बेसब्री से इंतजार है। ये सभी फिल्में बड़े बजट की हैं और रिलीज होने के लिए तैयार हैं, लेकिन कोरोना की वजह से इनकी रिलीज डेट को टाल दिया गया है। लेकिन अब इन सभी फिल्मों की डेट को जारी कर दिया गया है और फैंस का अब इंतज़ार खत्म हो जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं इन मूवीज़ के बारे में और इनकी रिलीज डेट के बारे में। निर्देशक राजामौली की बहुप्रतीक्षित फिल्म RRR एक बड़े बजट की फिल्म है। इस फिल्म में जूनियर एनटीआर, रामचरण और बॉलीवुड अभिनेता अजय देवगन, एक्ट्रेस आलिया भट्ट नजर आने वाली हैं। एक्शन से भरपूर ये फिल्म साल 2022 की शुरुआत में 7 जनवरी को रिलीज की जाने वाली थी, लेकिन कोरोना के चलते इसकी रिलीज डेट में बदलाव आ गए हैं। लेकिन अब यह फिल्म 25 मार्च को रिलीज की जाएगी। साउथ की फिल्म KGF को दर्शकों से बहुत अच्छी प्रतिक्रिया मिली थी और अब दर्शक बेसब्री से KGF के चैप्टर 2 का इंतजार कर रहे हैं। फिल्म में साउथ एक्टर यश और संजय दत्त के बीच जंग देखने को मिलेगी, तो वहीं रवीना टंडन एक पॉलिटिशियन का रोल निभाएंगी। बता दें कि यह फिल्म 14 अप्रैल 2022 को रिलीज की जाएगी। एक्टर प्रभास की फिल्म RadheShyam 14 जनवरी 2022 को दर्शकों के मनोरंजन के लिए तैयार थी, लेकिन इस फिल्म का भी कोरोना की वजह से रिलीज डेट टाल दी गई थी। प्रभास, पूजा हेगड़े और भाग्यश्री की ये फिल्म अब 11 मार्च को रिलीज की जाएगी।